बिस्मिल्ला रख्वानि रहीम, अस्सलाम अलाइकूम मैं रुबीन आसिफ, आज मैं आपको गोला कबाब बनाना बताऊंगी, इसके लिए हमें जिन चीजों की जुरुत पड़ेगी वो यह हैं, इसके लिए हमने तक्रीबन 500 गिराम या हाफ केजी हमने बीफ का कीमा लिया है एक चमच हमने लिया है, इसमें डालने के लिए कच्चा पपीता, इसके हमने पेस्ट बना लिया है, और पपीते को पीसे तो इसको छिलके के साथ पीसे हैं, छिलके नहीं पीसे, छिलके के साथ ही पीसे, एक चमच हमने लिया है लसन अदरक का पेस्ट, तक्रीबन आठ से द 2 टीजपून लिया है पिसवा नारियल, एक बड़ी प्यास लिये और इसे हमने फ्राई करके कर्ष कर लिया इसे और यह मजीद मसाले जाएंगे, यह हम ने काली मिर्चे लिये, तकरीबन 1 थीजपून हमने थाबित काली मिर्चे लिये, जाइफल जफत्री ही लिये लूंग पेपर लिये और ये वने लिये कबाब चीनी और बलकि मैं इसको आपको करेद से दुखाती हूं ये लूंग दराज इसको हम लूंग पेपर भी कहते हैं फलफल दराज भी कहते हैं या पिपले भी के लाती है और भी दोटेश हैं तो जो आपकेश गोला कबाब अज्जा होते हैं जिससे इसमें फ्लेवर पेदा होता है और रीजा यह काली मिर्चे और रीजाए दोनों अलग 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 चीजें मगर इसमें और इसका फरक देखें के यह कबाब бывает चीनी है चो act यह काली मिर्चे में sucks तरफ छाबा लेगी कबाब चीनी और 2 टीसपून के खरें के ऍचबाब चानी म्रचे खाल्य यह जाएंक , लोंग पेपर । यह जीरा पंच छाहि पॉट नमग लिए थुट BritishUU एक चुटकी हमने लिया है फूट तंदूरी कलर यह ऑप्शनल है अगर डाले तो डाले मना ना डाले कोई मसला नहीं है यह हमने एक चुटकी के करीब लिया है और एक चमच हमें चाहिए मखन का अगर मखन का फ्लेवर आपको अच्छा नहीं लगता हो तो फिर आप इसके दानेदार गी इसमाल करेंगे लिक्विट वाला इसमाल नहीं करेंगे ना चिकना इसमाल करेंगे जो दानेदार गी होता है वो इसमें जाएगा अब हम जो अपने यह मसाले हैं इनको पीस लेंगे पहले मिर्चे साबित मिर्चे जीरा यह बुनावा है यह कबाब चीनी यह कबाब चिनी प्रिख के लिए एक लोग पेपर लिए ठोड़ी सी जैफल जफत्री दोनों चीजी लिए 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 काली मिर्चे और ये अमने शाही जीरा लिया है ये हाफ टीस्पून लिया है इसे भी डालिए गए इन चीजों से इसका फलेवर भाब कर आएगा कुछ ची लोग पेपरर, शफेज़ जीरा, शाही जीरा, िसमें वह नंगेगीद करते हैं, वक दना लित्तों, मुधू this में अअगे एगेदे बाप जाम एकोन मघलॉ oh नमक लीत, बाद नमक लीड़ा, 1 टीस्पून लीड़ा है, लेविल गरम साला, गरम साला भोजादा भरके नहीं लीड़ा, क्योंकि हमारे बाकी भी स्थाइस गए गए, अब ये बाकी इसमें दोश के साथ ही पिष जाएगी, इसमें बहुत कम मसाले जाते हैं, ये हमने एक चमच भर के कच्छा पपीता लिया है इसमें छिलके के साथ ही पिषा ला दोगे अच्छी तरीके से, और कोशिच करें के पानी कम से कम डालें इन चीजों में पीषते वर् और ये हमने एक चमच जो है अधरक लसन का पेस्ट लिया है, तक्रिमन ये छे-साथ हरी मिर्चे हैं, एक चुटकी ये हमने तंदूरी कलर लिया था, ये भी जाएगा इसी में, ये उप्शनल है कि आप डालना चाहें तो डालें, खलीके कलर देने के लिए हैं, और एक मखन का, मखन से तरह कबाब में अच्छा आता है, अगर आप मखन पसंद ना करते हों तो आप खी समाल कर सकें, मगर दानेदार, एक चमच भर की लेंगे, अब इसको हम पीस लेंगे, बिल्कुल फाइन पीसना है हमने, बारी की से पीसना है, अब ये हमने अपने गोश को प चाहिए, आप कीमे में पानी है और पीस दाल के और फिर उसे पीस लें, वनना ये मेने बगए डबल लोटी के पीस आ है, अगर उसके बावजूद ये तना थीक है, अब हम इसके कबाब बनाएंगे, अब कबाब के लिए ये चाहें तो ये वोडिंगी स्टिक बीस कर सकते ह नूeg कबाब के सीके होती हैं आप इसके से कवाबМыत चाहिए और इसंदी करानें चिर्ण शिपषें कर तो भी ट्रुटेशन कर द 16 बर्ण युद्един कर जाए ले आप शना पहले एप ऑन ये एक रखना मैं यह मैं आपको बता रही हूं कि आप इस तरह सही लगता है तो आप इस तरह भी कर सकते हैं थोड़ा सा गेप दे रहें बस इस तरह के से और चाहें तो खाली इस सीख़़े से एसे अराम से उतारके आप कड़ाई में यह अपने पेन में इस्तामाल कर लेंगे इसको इस तरह करें एक पर हाथ पर ओिल में लगा लेक्तार करें मुठी का बस यह हमारे इस तहना कबाब बन लागे जाए है में इस पर दे के उतारूंगे वह जादत बेतर है इसी तरीके से हम अपने तमाम कबाबों को रेडी कर लेंगे अब यह हमारे गोला कबाब जो है तैयार है भ्मिन फ्राइए करेंगे। तक्रीबान तोन देन ठाइम शलो अब्सुजद करें घराइमे या चारकॉल के षूलिए स्मोग कहता है समस् Skills शलो प्रईंड करें में कनीक लगा पोर रखेंगे इस बकी कर सकते हैं और श़गे और बेक्टने पेले इसे में देखतन में के लिए रखना है और फिर तकरिबन 5 मिनट के बार जब यह सेट हो जाएं तो फिर इस पर हदगाता हम बुरूज करेंगे कोईल का बुरूज करके फिर उसे 5 मिनट मजीद हम देंगे इस तरीके तरह में बेख कर सकते हैं केबाब बुरूज करने लगाएं वर कोईलों पर एक साथ यह सीप कबाब बढ़ी सीपो पर लगाएं बढ़ी अपार पर ने हिलाना नहीं है जब यह सेट होने लगे घजिए इस तरीके से जब यह हीलाएं चर्चा करेंगे घचार अब हर आपह यहाम बला जाएंगे दोह का कर like-街 अरब-राम से साहय हमकराई के अरब अ-ई-साइ रचे ताकि सबस्रक से समय हो जाये इस तरीके से तमाम वाले प्लाब गशय में नब नगाने हमस्तों आद करेंak अब यह मुकंबिल फ्राइब हो चिजी है, हमारे बर तरफ से और इन्हें निकाल लेंगे इन्हें जादा देर कुप नहीं करना, जादा इन्हें 5-7 मिलेक लगते हैं, जादा कुप करने से ही होगा कि यह सक्त हो जाएंगी आज की रेसिपी गोला कबाब हमारे रेडी है, यह इंतहाई सादा रेसिपी है, यह अपनी खुच्बू और जाएके से पेचाने जाते हैं और बहुत पसंद किया जाते हैं, आप इसे चाहें तो बार्बी क्यू भी कर सकते हैं, आप इसका यह दिहान रखेंगे बस इसको यह पांच बंदों की सर्फिंग बनती है और यह 20 कबाब अराम से बनेंगे इसमें, इस रेसिपी को ट्राइ करें और अपनी फैमली के साथ इंजाय करें, अगर आपको मेरी यह वीडियो मेरी यह रेसिपी पसंदा आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडिय किसी नई और असान रेसिपी के साथ जब तक अपना बहुत खयाल रखें, दौा में याद रखें, अल्ला पीस